हेलो दोस्तों, welcome back again to the channel. कैसे हो आप सभी लोग? सो, दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Education Consultants of India Limited यानी EDCIL की तरफ से Internship की अपडेट। सो, दोस्तों यहाँ पे EDCIL की तरफ से आप सभी लोगों के लिए एक Internship की अपडेट निकल के आ रही है। दोस्तों जो भी स्टूडेंट्स को यहाँ पे EDCIL company के बारे में नहीं पता है, मैं आपको यहाँ पे एक शॉर्ट सा इंफॉर्मेशन दे दूं कि गाइस यहाँ पे EDCIL एक public sector undertaking, ministry of education, Miniratna one category and government of India की ये कंपनी है। दोस्तों ये Internship में कोई भी स्टूडेंट्स इजीली अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों इस Internship के बारे में हम पूरा डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, कैसे आपको अप्लाई करना है, Internship का एप्लीकेशन कैसा है, क्या eligibility criteria है, हम सारा डिटेल्स आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं दोस्तों आज के इस Internship के अपडेट की तरफ। सो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल में पहली बार विजिट किए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना। हम आपके लिए daily latest internship update, course update and job update इस चैनल पे हमेशा प्रोवाइड करते हैं। सो, दोस्तों सबसे पहला तो आपको यहाँ पे EDCIL के ऑफिशियल वेबसाइट में आ जाना है। आप जैसे ही आते हो राइट साइड में आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा Internship फॉर्म का, आपको जस्ट ये वाले Internship फॉर्म के ऊपर क्लिक कर देना है। सो, यहाँ पे दोस्तों आपका एक ऐसा Internship का फॉर्म आ जाएगा। सबसे पहला तो दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म को आपको कैसे फिलअप करना है हम यहाँ पे देख लेते हैं एक बार। सबसे पहले गाइस यहाँ पे आपको अपना नेम दे देना है, उसके बाद आपको फादर्स नेम देना रहेगा, उसके बाद यहाँ पे है हमारा डेट ऑफ बर्थ, आपका यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेना है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन, दोस्तों यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन में यहाँ पे आप देख सकते हो BTech computer science IT ECE वाले स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, MCA, BCA, BSc IT students apply कर सकते हैं, एमबीए स्टूडेंट्स भी अप्लाई कर सकते हैं, डिग्री इन एजुकेशन टेक्नोलॉजी और टीचर पेडोगोजी स्टूडेंट्स भी अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो लगभग बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले हैं। यहाँ पे BCA, MBA, BTech, degree in education technology लगभग बहुत सारे स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं ये वाले Internship की अपॉर्चुनिटी में। आप यहाँ पे जो भी क्वालिफिकेशन किए हो आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद ये हमारा कॉलेज का नेम, आप यहाँ पे अपना कॉलेज नेम या फिर यूनिवर्सिटी का नेम दे सकते हो। पास आउट ईयर, आप कौन से ईयर में अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करने वाले हो या फिर कंप्लीट कर चुके हो, आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद ये हमारा ईमेल आईडी आपको यहाँ पे दे देना है, मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे देना रहेगा, कॉन्टैक्ट नंबर आप यहाँ पे दे सकते हो, घर वालों का नंबर दे देना। उसके बाद ये हमारा एड्रेस, आपको यहाँ पे अपना एड्रेस एंड ऑल देना रहेगा। डिजायर्ड Internship पीरियड, सो यहाँ पे आप कितने मंथ्स की ये Internship करना चाहते हो। बेसिकली गाइस अगर आप फ्लेक्सिबल हो वन मंथ के Internship के लिए आप यहाँ पे वन मंथ सेलेक्ट कर सकते हो, टू मंथ्स Internship करना चाहते हो टू मंथ सेलेक्ट कर सकते हो।
आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हो। आप यहाँ पे जितना टाइम दे सकते हो Internship के लिए आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना। सो यहाँ पे ये वाला एक बेस्ट पार्ट लगा मेरे को, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे Internship का ड्यूरेशन भी सेलेक्ट कर सकते हो। फिर उसके बाद ये हमारा area of interest. So guys यहाँ पे आप कौन से फील्ड में इंटरेस्टेड हो, यहाँ पे बहुत सारे फील्ड्स आपको देखने को मिल जाएंगे। क्लाउड सर्विसेज, सो यहाँ पे दोस्तों आप सभी लोगों को तो पता ही होगा, यहाँ पे क्लाउड टेक्नोलॉजी आजकल one of the best service provider है। यहाँ पे क्लाउड सर्विसेज में क्या रहता है, कैसा सिस्टम वर्क करता है, ये सारी चीज़ों के बारे में आपको यहाँ पे सीखने को मिलेगा। उसके बाद है हमारा आईसीटी प्रोजेक्ट। सो यहाँ पे दोस्तों आपको इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के बारे में भी सीखने को मिल जाएगा। उसके बाद ये हमारा networking project, e learning smart class. So यहाँ पे हमारा जो ई लर्निंग स्मार्ट क्लासेस वगैरह होते हैं उसके रिगार्डिंग भी आपको यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगे। ईआरपी प्रोजेक्ट है, फाइनेंस के ऊपर भी है। जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पे कॉमर्स या फिर एमबीए बैकग्राउंड से आते हैं, आपको यहाँ पे फाइनेंस में भी आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो, Internship कर सकते हो फाइनेंस रिलेटेड में। उसके बाद है हमारा online testing and assessment services. हमारा जो ऑनलाइन टेस्टिंग होता है, जो भी असेसमेंट्स हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स में कंडक्ट किया जाता है, उसके रिगार्डिंग भी, भी आपका ये Internship है। सिविल प्रोजेक्ट्स, जो भी यहाँ पे सिविल प्रोजेक्ट्स वगैरह दिए जाते हैं, नेशनल हाईवे हो गया या फिर कोई भी सिविल प्रोजेक्ट्स हो गए बिल्डिंग बनाने का, आप यहाँ पे सिविल प्रोजेक्ट्स के ऊपर भी Internship कर सकते हो। सो यहाँ पे दोस्तों आप जो भी एरिया में इंटरेस्ट रखते हो Internship करने के लिए, आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेना। क्लियर है दोस्तों। फिर उसके बाद ये हमारा सीवी और रेज्यूमे अपलोड। सो यहाँ पे गाइस अगर आपने अपना सीवी एंड ऑल बना लिया है या फिर बना के रखे हो तो आप अपना सीवी और रेज्यूमे यहाँ पे ऐड कर लेना। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो आपको अपने बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स ही फिलअप करना है। ये सारी डिटेल्स वगैरह को फिलअप करके लास्ट में जो आपको सबमिट नाउ का बटन दिख रहा है, आपको जस्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। सो, दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग Internship का ड्यूरेशन भी सिलेक्ट कर सकते हो, कौन से फील्ड में Internship करना चाहते हो वो भी सिलेक्ट कर सकते हो। सो, यहाँ पे गाइस आपकी ये गवर्नमेंट Internship भी रहने वाली है। आप यहाँ पे जो भी फील्ड में इंटरेस्ट रखते हो आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करके इजीली ये वाले एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करके आप यहाँ पे सबमिट कर सकते हो। सो, यहाँ पे दोस्तों ये वाले Internship के फॉर्म में इन्होंने एक गूगल फॉर्म्स का पीडीएफ दे दिया था, बस आपको ये वाले एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करके सबमिट करना रहेगा। और यहाँ पे हमने एजुकेशन क्वालिफिकेशन तो देख ही लिया है, सारा डिटेल्स तो हमने देख लिया है, आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करके इजीली सबमिट भी कर सकते हो। सो, दोस्तों आप सभी लोगों के मन में एक क्यूरियोसिटी जरूर से होगा कि यहाँ पे आपको स्टाइपेंड कितना मिलने वाला है करके। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे इन्होंने कहीं पे भी कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं दिया है कि आपको यहाँ पे कितना स्टाइपेंड मिलेगा करके, पर यहाँ पे दोस्तों आपको स्टाइपेंड मिल भी सकता है या फिर नहीं भी मिल सकता है। अगर आपको स्टाइपेंड मिलेगा वही टेन टू फिफ्टीन थाउजेंड के अराउंड मिल सकता है। अगर नहीं मिला तो आपको जरूर से यहाँ पे स्किल्स एंड एक्सपीरियंस गेन करने को मिलेंगे ये वाले Internship के अपॉर्चुनिटी में। यहाँ पे गाइस बस इतना ही बेसिक डिटेल्स इन्होंने बताया था। अगर आपको ये Internship की अपडेट अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना एंड इस वीडियो को शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ जो यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ Internship करना चाहते हैं।
एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। हम आपके लिए daily latest internship update, course update and job update इस चैनल पे हमेशा प्रोवाइड करते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट को लेके, तब तक के लिए good bye and thank you for watching.